Hello guys, welcome back to Curious Harry. तो बात करेंगे आज हम इंडिया के रोड मैप के बारे में 2047 का, जो कल ही ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन ने लॉन्च किया है इंडिया रोड मैप टू 2047, और क्या हो सकता है इंडिया का फुटबॉल का फ्यूचर, उन सब के बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि करंट Indian football का स्टेटस क्या है, कहाँ पे अभी Indian football खड़ा हुआ है और कहाँ पे वो लेके जाना चाहते हैं, और क्या इसको रियलिस्टिकली इम्प्लीमेंटेशन किया जा सकता है ये डॉक्यूमेंट के सहारे, या फिर ये सिर्फ एक डॉक्यूमेंट है, इसको प्रैक्टिकली यहाँ पे ग्राउंड रियलिटी के तौर पे इसको इम्प्लीमेंट करना मुश्किल है या फिर वायबल है या फिर क्या वो एक प्रैक्टिकल है, उन सब के बारे में हम डिस्कस जरूर करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं कि कहाँ पे खड़ा है Indian football. तो let's see कि भाई कहाँ पे खड़ा है Indian football, अभी करंट स्टेटस क्या है। तो हम सबको पता है कि करंट Indian football की जो टीम है, मेंस टीम, उसका रैंकिंग हमें पता है कि 106 है, विमेंस टीम का रैंकिंग 61 है, हमारे पास 36 स्टेट एसोसिएशन है, डेढ़ लाख के अराउंड हमारे पास रजिस्टर्ड प्लेयर है। उसके अलावा आप देखिए कि छत्तीस सौ पचपन हमारे पास रजिस्टर्ड क्लब है। उसके अलावा 6000 से भी ज़्यादा हमारे पास रेफरी है अभी, 23 ISL and I league club है, 12 Indian women's league club है हमारे पास, एट, एट थाउजेंड से भी ज़्यादा हमारे पास कोचिस है जो हमें पता है कि लाइसेंसिंग के थ्रू होते हैं, और 35,000 हमारे पास रजिस्टर ग्रास रूट प्लेयर्स है। तो ये है करंट Indian football का स्टेटस, और अब यहाँ से वो लोग कहाँ पे लेके जाना चाहते हैं। तो इसको इन लोगों ने long term and short term दोनों में डिवाइड किया है 2047 को, कि भाई 2023 से 26 का हमारा रोड मैप क्या रहेगा, 2027 से 30 का क्या रहेगा, 2031 से 34 का क्या रहेगा, 35 से 38, 39, 42, 43, 47। सो इस पूरे लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट को एक छोटे-छोटे माइलस्टोन के तहत एक चार-चार सालों, सालों के गैप में डिवाइड किया है, और उसमें इन लोगों ने फिर पूरा जो Indian football का फ्यूचर है वो किस तरह से ग्रो होगा इसके बारे में डिस्कशन किया है। तो इसको इन लोगों ने 11 पार्ट्स में डिवाइड किया है। पूरे जो Indian football को एक बेहतर बनाने के लिए इसको 11 सेक्शन में डिवाइड किया है, जिसको कोर एरियाज ये लोग बोले, बोलते हैं। इसमें इंक्लूड होते हैं governance, obviously AIFF, state association का किस तरह से रन होना, उन-, उनका क्या रोल होना वो, फिर हमें पता है कि इंफ्रास्ट्रक्चर एक इंपॉर्टेंट रोल है, फिर डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन किस तरह से होना चाहिए, रेफरिंग का क्या किसे इंप्रूव किया जाए, क्लब्स को क्या क्या पावर दी जाए और क्या क्या इंप्रूवमेंट क्लब्स के लेवल पर होनी चाहिए, और फिर आप, आप देखिए कि ग्रास रूट लेवल पे क्या क्या इंप्रूवमेंट की जरूरत है, कोचिंग में क्या क्या इंप्रूवमेंट की जरूरत है, टैलेंट एक्विजिशन और उस, उसके बारे में स्काउटिंग के बारे में क्या क्या जरूरत है करने की, उसके बारे में कंपटीशन में क्या क्या बदलाव लाने की जरूरत है, फिर नेशनल टीम का कैसे इंप्रूव किया जाए और मार्केटिंग एंड कमर्शियलाइजेशन को और किस, किस तरह से इसको इंप्लीमेंट किया जाए। तो ये 11 पहलू है जो स्टेक होल्डर्स है, इनमें सभी आ जाते हैं एंड ये एक अच्छी तरीके से आई थिंक वेल प्लान्ड यहाँ पे किया गया है। तो एक एक करके हम सब, इन सबको देखते हैं। तो सबसे पहले गवर्नेंस, भाई गवर्नेंस में क्या स्ट्रक्चर होना चाहिए, जो हमें पता है कि जिस तरह से पिछले कुछ महीने पहले जैसे इंडिया को बैन लगा था, वो इसीलिए लगाया गया था कि हमारे पास एक गवर्नेंस बॉडी नहीं थी जो एक वेल रन, और उसने जो आई थिंक रूल्स का आप बोल सकते कि उल्लंघन किया था। तो इसीलिए एक वेल स्ट्रक्चर सबसे पहले तो आपकी बॉडी होनी चाहिए स्टेट लेवल पे और आपके नेशनल लेवल पे। तो नेशनल लेवल पे हमें पता है कि AIFF है हमारी, तो उसका इन, इन लोगों ने क्या क्लियर विजन और क्या बात रिस्पॉन्सिबिलिटी बताई है कि, कि क्या क्या वो लोग कर, कर सकते हैं फुटबॉल डेवलपमेंट के बारे में, बिजनेस एंड मार्केटिंग के बारे में, गवर्नेंस एंड एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में। और उसका एक स्ट्रक्चर बताया है कि भाई एफ का प्रेसिडेंट होगा, सेक्रेटरी जनरल होगा, F I F F secretariat होगा, जनरल बॉडी होगा, एग्जीक्यूटिव कमेटी होगा। तो ये एक पूरा एक स्ट्रक्चर बताया गया है कि ऐसे AIFF रन आगे करेगा और एक प्रॉपर एक क्लियर प्लान बताया गया है ताकि आगे जाके जो हमें FIFA ban due to the governance और एडमिनिस्ट्रेशन की खामियों की वजह से मिला था वो आगे जाके ना मिले। फिर स्टेट लेवल पे क्या हो, हो सकते हैं हमारी स्ट्रक्चर, तो इसमें भी बताया गया है कि नेशनल लेवल पे AIFF है, स्टेट लेवल पे आपके पास मेंबर एसोसिएशन 1 2 3 अब जितने भी है मतलब 36 है अभी, आगे जाके बढ़ भी सकते हैं। फिर डिस्ट्रिक्ट लेवल पे आपके डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट एसोसिएशन 1 2 3 मतलब सभी स्टेट में सभी डिस्ट्रिक्ट के एसोसिएशन होंगे और उसको किस तरह से पावर दी जाए, उसको कैसे वेल मैनेज रन किया जाए और उसका किस तरह से एक आपको पता है कि अभी जो स्पोर्ट्स है वो स्टेट लेवल का सब्जेक्ट है, ताकि और भी सभी जो मतलब स्पोर्ट्स एसोसिएशन है वो अपनी अपनी तरीके से रन करते हैं, तो उसको एक कैसे जो AIFF का एक जो मानक दंडक है उसके अंदर लाया जाए और उसका जो एक क्लियर रोड मैप है कि भाई ये आपके स्टेट एसोसिएशन में होना चाहिए तभी आप AIFF के साथ एक मेंबर एसोसिएशन कहला हो जाओगे। तो एक क्लियर रोड मैप इन लोगों ने दिखाया गया है और इसमें इन लोगों ने 26 और 27 2047 का रोड मैप दिखाया है कि 100% of member association to adopt a good governance practices. तो भाई किस तरह से एक वेल रन होना चाहिए कि भाई आपको अगर रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है कि स्टेट एसोसिएशन को डिस्ट्रिक्ट चैंपियनशिप, स्टेट चैंपियनशिप, फिर सिटी लेवल पे, अर्बन लेवल पे, फिर रूरल लेवल पे इस सब करना है, तो वो एक क्लियर प्लान बताया गया कि भाई इस तरह से आपको आगे मूव फॉरवर्ड करना है। और 2047 तक each state to have a strong governance structure in line with AIFF to optimally deliver all aspect of the football. तो भाई किस तरह से भाई एक वेल रन 2047 तक आपका एक स्टेट लेवल पे भी और एक क्या बोलते हैं कि नेशनल लेवल पे भी एक स्ट्रक्चर, एक गवर्नेंस के तौर पे आपकी कोई खामियां नहीं होनी चाहिए, एक ऑब्जेक्टिव फ्रेमवर्क हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। दूसरा इन लोगों ने इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में बोला है कि भाई इंफ्रास्ट्रक्चर में क्या-क्या हम बदलाव लाना चाहते हैं। तो भाई 2026 तक इन लोगों के गोल देखिए कि भाई हमारे गोल है कि एक फीफा लेवल का एक स्मार्ट स्टेडियम हम 2026 तक बनाना चाहते हैं और दो फीफा लेवल के, जबकि 2047 तक है minimum 50 standard football pitches per district guys. तो देखिए कि हमें पता है कि बिना इंफ्रास्ट्रक्चर में कोई भी स्पोर्ट आपको उस तरह से डेवलप नहीं होता हुआ दिखेगा। तो सबसे पहले आपको प्लेइंग ग्राउंड तो चाहिए ताकि आपके जो मतलब कुछ छोटी उम्र से ही बच्चों या फिर उसमें एक क्लियर उसके लिए उस गेम गेम के प्रति एक इन्वॉल्वमेंट दिखे और उनको एक प्रॉपर वो क्या बोलते हैं फैसिलिटीज भी मिले। तो आप देखिए 2047 तक minimum 50 standard football pitches per district, 30 FIFA standard stadium and बार बारह स्मार्ट स्टेडियम। तो भाई 30 फीफा लेवल के स्टेडियम और 12 स्मार्ट स्टेडियम 2047 तक बनाने की कोशिश है। फिर एक इंफ्रास्ट्रक्चर सेंसस भी बनाएंगे ये लोग 2026 तक। फिर एक पॉलिसी भी लाएंगे कि भाई किस तरह से ग्रेडिंग एंड लाइसेंसिंग देना है स्टेडियम को, और 50 professional clubs to have training facilities. Training facilities भी काफी ज्यादा जरूरी है, हमें पता है। तो I think infrastructure के बारे में भी एक क्लियर रोड मैप यहाँ पे दिखाया गया है। Moving on to the third part, digital transformation. तो I think ये भी एक काफी अच्छा पहलू है कि हमें पता है कि जिस तरह से पूरे वर्ल्ड फुटबॉल में एक डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है और डेटा ड्रिवन जिस तरह से गेम को बनाया जा रहा है, चाहे वो प्लेयर का डेवलपमेंट हो, चाहे फैन के साथ एंगेजमेंट करना हो, चाहे फैंस, फैंस के साथ एक प्लेयरों का रिलेशनशिप बनाना हो, या फिर एक जो प्लेयर का स्काउटिंग रिपोर्ट हो, सब में डेटा ड्रिवन प्लेयर की हेल्थ, फिजिकलिटी, अब देखिए कि बॉडी फिटनेस, सबको एक आप बोल सकते हैं कि डेटा ड्रिवन बनाया जा रहा है। तो indian football का भी इसी तरह डेटा और डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन, ट्रांसफॉर्मेशन करने की जरूरत है, जिसमें इन लोगों ने मतलब एक बताया कि किस तरह से भाई और भी ज़्यादा फैंस जो है वो थ्रू डिजिटल प्लेटफॉर्म हमारे साथ जुड़ सके। तो इसमें इन लोगों ने क्लियर रोड मैप वहाँ पे दिखाया है। Moving on to the next part, refereeing. I think refereeing एक, एक, सबसे इंपॉर्टेंट पहलू होता है कि किस तरह से भाई हमारे यहाँ पे रेफरिंग का लेवल है और किस तरह से इसको अपग्रेड किया जाए। और एक फीफा लेवल का रेफरिंग आप देखिए करंट स्टेटस आप देखिए ए ग्रेड पे हमारे पास सिर्फ आप एसएसआर और इंस्ट्रक्चर देखिए तो अभी छः छः ही है, जबकि इनको एट और ए टू थाउजेंड ट्वेंटी सेवन तक एट करने की कोशिश है, B, B grade, C grade, D grade. उसके अलावा 2047 का विजन देखिए तो भाई कि भाई India match official to attend global, भाई fifa world cup में इंडिया का रेफरी होना चाहिए 2047 तक। Every state to be self sufficient with AIFF accredited assessors and instructor. तो सभी स्टेट लेवल के पास एक, एक हाई लेवल का रेफरिंग पूरा एक यूनिट होना चाहिए और वुमन रेफरीज को भी प्रोत्साहन देने की बात की गई है। तो रेफरिंग एक काफ़ी क्रूशियल पार्ट है इस गेम के लिए, तो I think उसके ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा फोकस दिया गया है। उसके अलावा आप देखिए क्लब्स लेवल की, क्लब्स को क्या-क्या करने की जरूरत है, तो भाई क्लब्स में भी हमें पता है कि कंपलसरी ये, ये लोग करने जा रहे हैं लाइसेंसिंग के थ्रू कि भाई elite play, elite play, player development programme होना चाहिए आपका। फिर at least 20 clubs of the clubs to have residential academy to player development, वो भी होनी चाहिए। फिर 2047 तक भाई हमारे पास 100 प्रोफेशनल क्लब्स होने चाहिए कि जहाँ पे भाई हमारे एक अभी जो करंटली 23 है उसको 100 तक ले जाने की कोशिश है 2047 तक, और उसमें भी 50% डेवलपमेंट क्लब्स और वुमेन्स क्लब होने चाहिए। फिर कॉम्पिटिटिव स्ट्रक्चर इन्होंने टू ट्वेंटी के क्लब्स जो हमारे पास करंटली अभी 3600 के अराउंड है उसको आप 20 के तक ले, 20,000 क्लब्स तक लेकर लेके जाना चाहते हैं ऑल लेवल तक। तो यहाँ पे भी एक काफ़ी क्लियर विजन दिखाया गया है कि क्लब्स किस तरह से डेवलप होने चाहिए।
और सभी क्लब्स को एक यूथ टीम्स भी होनी चाहिए, ये भी कंपलसरी करने जा रहे हैं ये लोग कि भाई 2026 तक है youth team for all the professional clubs. जो भी प्रोफेशनल क्लब है सबके पास एक यूथ टीम होनी चाहिए ताकि और भी ज़्यादा home grown Indian grown talents आपको मिल सके, क्योंकि अभी आपको पता है कि जो प्रोफेशनल क्लब है वो ज़्यादा बाहर के टैलेंट्स को रिलाई करते हैं और शॉर्ट टर्म गोल के लिए देखते हैं। तो I think ये भी एक काफ़ी अच्छा पहलू है। उसके बाद ग्रास रूट, I think ये सबसे इंपॉर्टेंट पहलू है कि भाई ग्रास ग्रास रूट पे आप किस तरह से करना चाहते हैं। तो I think grass root पे एक सबसे बड़ा चैलेंज है कि सबसे पहले तो अवेयरनेस फैलानी, और जहाँ पे मतलब जिस स्टेटों में फुटबॉल को ज़्यादा वो बोलते हैं कि अहमियत दी जाती है वहाँ तो ज़रूरत नहीं है, लेकिन बाकी जो इंडिया के पार्ट्स है वहाँ पे किस तरह से ग्रास रूट लेवल पे और आप बोल सकते स्कूल लेवल कॉम्पिटिशन के थ्रू और डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स के साथ आप बोल सकते हैं कि ऑर्गेनाइज करके एक टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज करें ताकि और भी ज़्यादा बच्चे इसमें पार्टिसिपेट किए। और आप देखिए कि 35 मिलियन किड्स के पास पहुंचना है through its program and grass root flagship project के थ्रू 2047 तक 100 million children into this sport लाने हैं। तो क्लियर रोड मैप इसमें भी दिखाया गया है कि भाई किस तरह से ग्रास रूट को भी टच करना है और वहां से जो एक गेम के प्रति एक पहले से ही लोगों के में और बच्चों में और जो टीचर्स होते हैं पी टीचर्स, उसको भी गेम का एक क्लियर विजन देना है, क्लियर ट्रेन करना है उसको भी इसके बारे में, तो वहाँ पे भी एक क्लियर रोड मैप वो दिखाया गया है। Moving on to the next one is is talent identification and development. तो ये स्काउटिंग के बारे में बताया गया है कि भाई किस तरह से हम स्काउटिंग को एक वेल मैनर बनाना चाहते हैं कि भाई data driven AIFF scouting for youth national teams, 35 matches per youth player. तो भाई जो भी यूथ में बच्चा है हमें पता है कि अगर वो छोटी उम्र से ही अगर उतना प्रॉपर उसको गेम टाइम या फिर गेम्स नहीं खेलेगा तो उसका जो एक आप बोल सकते हैं डेवलपमेंट है वो उस तरह से नहीं होगा। तो 35 matches per youth player across elite and state youth leagues, design and implement academy licensing and criteria, 5000 licence scout. तो स्काउट्स भी होने हैं कि भाई टैलेंट को परखे उसका भी लाइसेंस दिया जाएगा। और 2047 तक भाई इंडिया का एक मेजर हब होना चाहिए, जैसे भाई ब्राजील से अर्जेंटीना से जिस तरह से बच्चे आते उसी तरह से भाई इंडिया से भी इस तरह से टैलेंट्स हब होने चाहिए। At least one iconic player with international stardom in both men's and women's football. तो भाई 2047 तक भाई हमारे देश में भी अगर मेसी और रोनाल्डो ना हो तो भाई साला तो होना ही चाहिए कि जैसे इजिप्ट के लिए साला बना है उसी तरह का रोड मैप यहाँ पे एआईएफएफ ने टारगेट किया है कि भाई 2047 तक एक ऐसा आइकॉनिक प्लेयर हो कि जो यूरोपियन टॉप लीग में या फिर जो टॉप लेवल की लीग है फुटबॉल में वहाँ पे अपना मतलब झंडा गाड़ के खड़ा हो। तो इस तरह का यहाँ पे आप देखिए कि स्काउटिंग के बारे में जो रोड मैप है वो इस तरह से दिखाया गया। फिर एक कोच, I think coach का भी एक काफी बढ़िया पहलू है कि भाई आप देखिए कि जो टॉप 20 या टॉप 50 टीमें हैं वहाँ पे मतलब एवरेज आप देखिए कि 30,000 के अराउंड कोचेस है, जबकि हमारे पास 1.4 बिलियन का पॉपुलेशन होने के बावजूद भी सिर्फ हमारे पास 8,000 कोचेस है। और उस इसमें भी आप प्रो डिप्लोमा लेवल के देखिए कि जो सबसे हाईएस्ट लेवल होता है वहाँ पे करंटली आप देखिए कि हमारे पास जीरो ट्यूटर्स है और कोचेस सिर्फ 17 ही है भाई। तो इसको 2026 तक 72 लेके जाने की कोशिश है। डी डिप्लोमा यहाँ पे आपको पता है कि अगर आपको फुटबॉल में कोचिंग करना है तो E D C B A और प्रो लेवल मतलब नीचे से आप चालू कर सकते हो और इसमें भी और लोगों को जोड़ने की और एक, एक प्रोफेशनल करियर के तौर पे लाने की कोशिश की जा रही है। और 2047 तक इसको भी एक 350 के भाई मतलब 350 के active coaches across all level होने चाहिए। Each state to have instructor of every level, self reliant with globally competitive coaches for every level होने चाहिए और लीडरशिप स्टेटस भी मिलना चाहिए। तो कोचेस का भी एक ओवरऑल डेवलपमेंट यहाँ पे दिखाया गया है। उसके बाद कंपटीशन, तो ये एक, एक अच्छा मेरे को दिखा कि भाई कंपटीशन क्या-क्या होने चाहिए कि भाई एक वेल स्ट्रक्चर आपके पास टूर्नामेंट होना चाहिए। तो जैसे कि 2026 का टारगेट है कि भाई आईएसएल में जो करंटली 11 क्लब है इसको 14 तक लिया जाए। फिर आई लीग का मतलब जो अपर लेवल स्ट्रक्चर है सीनियर मेंस का उसको 5 लेवल में डिवाइड किया है इन लोगों ने, ISL, I league 1, I league 2, zonal leagues, 5 zonal leagues होनी चाहिए और स्टेट चैंपियनशिप 36। तो इस तरह से इन लोगों ने डिवाइड किया है। आई लीग में 14 टीमें चाहिए, आई लीग के सेकंड टीयर है उसमें 12 टीमें चाहिए। तो टोटल 40 प्रोफेशनल टीम्स आपको 2026, अ, 26 तक लेके जानी है और उसको फिर 2047 में और भी ज़्यादा बढ़ाना है और 55 मैचेस पर प्लेयर होने चाहिए। जो हम अभी कंप्लेन करते हैं, प्लेयर्स भी कंप्लेन करते हैं कि भाई indian प्लेयरों को उतना मतलब पूरे ईयर में twenty to twenty five to thirty matches ही खेलते हैं, जबकि बाकी आप टॉप लेवल कंट्रीज है उसके player throughout the year 50 to 60 matches खेलते हैं। तो आपको एक गेम टाइम भी चाहिए डेवलप होने के लिए। तो 55 पर matches across the competitive structure for a player for per season, उस तरह से इनको किया गया है। Next in line is national teams की भाई नेशनल टीम में किस तरह से क्या विजन होना चाहिए। तो भाई आ, सबसे पहला जो 2026 तक है तो वो qualification for FIFA under 17 world cup for both man and woman, फिर top 8 in Asia women's में और टॉप 10 इन मेंस फुटबॉल भाई। एंड 2047 तक भाई टॉप 4 में हम होने चाहिए मेंस एंड वुमेन्स में across the both men's and women's football. तो नेशनल टीम का टारगेट सेट किया गया है कि भाई 2047 तक हमें टॉप 4 में होना है एशिया में और 2026 तक हमें टॉप 10 में आना है। uh, उसके बाद आप मार्केटिंग जो एक सबसे बड़ा पहलू है, हमें पता है कि जो इस सारे चीज़ों को इम्प्लीमेंट करने के लिए जो चाहिए वो चाहिए रेवेन्यू। जो करंटली AIFF का रेवेन्यू है वो सिर्फ 80 करोड़ है और इसको आपको बढ़ाना है क्योंकि 80 करोड़ से कुछ नहीं होना चाहिए, कुछ नहीं होता। और आपको पता है कि 3 मेजर सोर्स है ऑफ इनकम फॉर फुटबॉल। आपको पता है कि पहले तो ब्रॉडकास्टिंग, फिर, फिर कमर्शियलाइजेशन पार्टनरशिप ब्रांड्स के साथ पार्टनरशिप करके, और तीसरा है मैच डे रेवेन्यू। तो इसमें सबसे बड़ा पार्ट से पार्ट जो करंट है वो है ब्रॉडकास्ट का। ब्रॉडकास्ट का चाहे किसी भी वर्ल्ड की फुटबॉल लीग्स या कोई भी स्पोर्ट ले लीजिए, ब्रॉडकास्ट ही सबसे ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट करता है और उसी के थ्रू गेम चलती है। तो इसको 2026 तक जो 80 करोड़ है इसको 500% इंक्रीज करना है। फिर launch 3 flagship, flagship television properties by 2026 and 2047 तक achieve an average 20% CAGR growth of Indian football economy over the next 6 strategic cycles. तो ये 6 स्ट्रेटेजिक साइकिल है, इसके थ्रू इसको लेके जाना है। तो पूरा क्लियर रोड मैप इस तरह से चलता है। पूरे सारे ही आप बोल सकते हैं कि पहलू को यहाँ पे अच्छी तरीके से वेल मैनेज करके इनको रखा गया है और जो सभी स्टेक होल्डर्स है गेम के और ओवरऑल डेवलपमेंट को एक बेहतर तरीके से मेरे हिसाब से यहाँ पे ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन ने एक अच्छा एक विजन मैप दिखाया है। तो इम्प्लीमेंटेशन गाइज इसका हो सकता है, ऐसा नहीं है कि अनरियलिस्टिक इन लोगों ने बता दिया है। इसमें काफ़ी सारी चीज़ें हैं कि जो हम मतलब वहाँ पे हम अच्छा कर भी रहे हैं और, और थोड़ा सा अच्छा करने से हम इसको अचीव कर सकते हैं। तो एक अच्छा रोड मैप यहाँ पे दिखाया गया है एंड लेट्स होप कि इंडिया इस रोड मैप के थ्रू चले और आगे आने वाले टाइम में हम इसको क्लियरली इंप्लीमेंट करते हुए देखें। तो this is about India road map 2047 and मैं इसका लिंक गाइज आपको ये पूरे जो डॉक्यूमेंट है इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, ताकि आपको अगर और डिटेल में जानना हो तो आप उसको पढ़ सकते हैं। तो ये क्लियर विजन था Indian football का एंड लेट्स सी कि लेट्स होप कि भाई इंडिया इस टारगेट को अचीव कर पाए एंड Indian football फिर से जो नाइनटीन फिफ्टीज सिक्सटीज में जो बोलबाला थी उसी तरह का एक हाईएस्ट लेवल पे पहुंच पाए। तो अगर वीडियो आपको पसंद आए तो please guys don't forget to like share subscribe and thank you very much for watching. Take care, bye bye, जय हिंद।